तो दोस्तों, गार्गी पुरस्कार और बालिका प्रोत्साहन पुरस्कार सेशन 2024-25 के लिए आवेदन फॉर्म भरना शुरू हो चुके हैं। इस वीडियो में मैं आपको इसकी आवेदन प्रोसेस, इसकी लास्ट डेट, इसके नियम, शर्तें, पात्रता, दस्तावेज के बारे में बताऊंगा और इसके साथ साथ इस पुरस्कार की कुछ खास बातें वो भी बताऊंगा। लास्ट ईयर में जिन बालिकाओं ने जो गलतियां की हैं वो गलतियां इस बार आपको नहीं दोहरानी है, अन्यथा आपको ये पुरस्कार की राशि वो नहीं मिलेगी। नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका अपना साथी RAJ GURU JI. तो दोस्तों, बालिका शिक्षा फाउंडेशन जयपुर की तरफ से गार्गी पुरस्कार और बालिका प्रोत्साहन पुरस्कार दिया जाता है। सामान्य तौर पर कक्षा 10वीं की बालिकाओं के लिए गार्गी पुरस्कार होता है और कक्षा 12वीं की बालिकाओं के लिए बालिका प्रोत्साहन पुरस्कार होता है। अब यहां पे देखिए, फिलहाल सेशन 2024-25 में ये जो आवेदन फॉर्म भरना शुरू हुए हैं वो किन बालिकाओं के लिए, पहले इसे आप समझ लीजिएगा। देखिए, वैसे तो ये दो तरह के फॉर्म होते हैं, लेकिन सामान्य तौर पे अपन इसको तीन तरह के बोलेंगे। कैसे समझिएगा। जिन बालिकाओं ने वर्ष 2023 में कक्षा 10वीं पास की है और फिलहाल यहां पे देखिए कक्षा 12वीं में अध्ययनरत हैं सेशन 2024-25 में, तो ऐसी बालिकाओं के लिए तो यहां पे द्वितीय किस्त के लिए फॉर्म भरे जा रहे हैं। इसके अलावा यहां पे देखिए ऐसी बालिकाएं जिन्होंने वर्ष 2024 में कक्षा 10वीं पास की है और फिलहाल सेशन 2024-25 में 11वीं में अध्ययनरत है, तो ऐसी बालिकाओं के लिए प्रथम किस्त का पुरस्कार। इसके अलावा जिन बालिकाओं ने वर्ष 2024 में कक्षा 12वीं पास कर ली है और फिलहाल यहां पे कॉलेज में अध्ययनरत है, तो ऐसी बालिकाओं के लिए बालिका प्रोत्साहन पुरस्कार होता है। आशा रखता हूं ये बात आप अच्छी तरह से समझ गए। चलिए, सबसे पहले इसके कुछ पात्रताएं मैं आपको बता देता हूं कि कौन-कौन जो बालिकाएं हैं वो इसके लिए पात्र हैं। तो यहां पे बताना चाहूंगा, देखिए ऐसी बालिकाएं जिन्होंने या तो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड अजमेर से या फिर स्वामी विवेकानंद मॉडल स्कूल से कक्षा 10वीं या फिर कक्षा 12वीं में कम से कम 75% अंक प्राप्त किए, तो ऐसी जो बालिकाएं हैं इसके लिए पात्र हैं। इसके अलावा इसकी कोई भी यहां पे पात्रता नहीं है। चलिए अब इसके कुछ खास बातें मैं आपको बताता हूं जिसको आपको खास तौर पे ध्यान रखना है। लेकिन इससे पहले आपको दस्तावेज के बारे में जानकारी देना चाहूंगा। देखिए, जब आप आवेदन करोगे ना तो वैसे तो देखिए कुछ खास दस्तावेजों की आवश्यकता नहीं है, लेकिन जानकारी के लिए वो दस्तावेज है वो आपके पास होने चाहिए। क्या क्या? एक तो यहां पे आपकी कक्षा 10वीं या 12वीं की मार्कशीट है आपके पास होनी चाहिए। इसके साथ साथ यहां पे देखिए जिस स्कूल में आप पढ़ रहे हो उस स्कूल का एसआर नंबर आपके पास होना चाहिए, प्लस उसका पीएसपी कोड। तो यहां पे आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूंगा, देखिए सरकारी स्कूल के अंदर शाला दर्पण पोर्टल चलता है और प्राइवेट स्कूल के अंदर यहाँ पे पीएसपी पोर्टल चलता है। तो सरकारी स्कूल के लिए हम इसे शाला दर्पण पोर्टल बोलेंगे और प्राइवेट स्कूल के लिए हम इसे पीएसपी पोर्टल बोलेंगे। तो दोनों ही स्थितियों के अंदर यहाँ पे चाहे वो बालिका सरकारी स्कूल में पढ़ रही हो या फिर प्राइवेट स्कूल में पढ़ रही हो, तो दोनों पोर्टल के कोड की आपको यहाँ पे आवश्यकता पड़ेगी। इसके साथ साथ यहाँ पे एक आपके जन आधार कार्ड के भी आपको आवश्यकता पड़ेगी, क्योंकि जब आप आवेदन फॉर्म भरोगे ना तो उस समय आपको अपने परिवार का जन आधार नंबर भी डालना पड़ेगा। और यहाँ पे देखिए बालिका का जो अपने परिवार की सदस्यता जो क्रमांक होता है वो भी आपको डालना पड़ेगा। बस इन्हीं की आपको यहाँ पे आवश्यकता है। अब यहाँ पे देखिए कुछ खास बातें हैं जिनको खास तौर पे आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। दोस्तों देखिए जब भी आप ये आवेदन फॉर्म भरोगे ना तो यहाँ पे देखिए कक्षा दसवीं या फिर कक्षा बारहवीं की मार्कशीट में जैसा बालिका का डेटा है, जैसे बालिका का नाम, उसके पिता के नाम की स्पेलिंग, उसकी जन्मतिथि, वो सेम की सेम स्कूल रिकॉर्ड में भी होना जरूरी है। और स्कूल रिकॉर्ड बोले तो, तो यहां पे देखिए शाला दर्पण पोर्टल या पीएसपी पोर्टल है उस पर सेम होना चाहिए, क्योंकि हर साल यह समस्या आती है जब स्कूल के पोर्टल पे बालिका की सही जानकारी नहीं मिलती है, क्योंकि उनकी जो अपन बात करें अगर बोर्ड के डेटाबेस की, तो अपनी दसवीं या बारहवीं की मार्कशीट में उसकी स्पेलिंग कुछ और होती है, स्कूल के पोर्टल पे कुछ और होती है, तो ऐसे में उनका जो आवेदन फॉर्म है वो वेरीफाई नहीं होता है और वेरीफाई नहीं होने की वजह से जो फॉर्म की स्टेप है वो आगे नहीं बढ़ती है। तो सबसे पहले तो आपको यह चेक करना है कि आपकी मार्कशीट के अंदर जो आपका यहाँ पे डेटा है क्या वो सेम का सेम स्कूल रिकॉर्ड में, इसको वेरीफाई करना है। और इसके साथ साथ यहां पे देखिए आपके जन आधार कार्ड में भी आपका डेटा है आपकी मार्कशीट के अनुसार होना चाहिए। कई बार मुझे देखने में ऐसा आया कि यहां पे बालिका के नाम की स्पेलिंग तो जन आधार में सही होती है, लेकिन उसके पिता के नाम की स्पेलिंग है वो सही नहीं होती है। फॉर एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं जैसे यहां पे रमेश कुमार है बालिका की मार्कशीट में, लेकिन जन आधार में केवल रमेश ही आ रखा है, तो ऐसे में भी भैया आपका डेटा मैच नहीं होगा। अगर जन्म तिथि भी यहां पे मैच नहीं हो रही तो भी आप ये आवेदन फॉर्म है वो नहीं भर पाओगे। तो आप चेक कर लीजिएगा कि आपके जन आधार कार्ड में आपके नाम की स्पेलिंग, पिता के नाम की स्पेलिंग है मार्कशीट के अनुसार है, और अपनी जो डीओबी है वो भी मार्कशीट के अनुसार है। अगर ऐसा नहीं है, क्योंकि यहां पे एक कमी और मुझे देखने को मिली है कि अपने परिवार का जो जन आधार कार्ड होता ना, तो मेन जन आधार कार्ड में जैसे बालिका का पिता है और उसकी माता है, तो यहां पे देखिए पिता का जो रिकॉर्ड, माता का जो रिकॉर्ड है उसमें कोई खास फर्क नहीं पड़ता, उसकी कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन क्योंकि मार्कशीट में पिता का नाम आता है तो यहां पे पिता का जो नाम है वो आपको गौर करके देखना है, क्योंकि जन आधार के अंदर पिता के रिकॉर्ड के अंदर तो पिता की स्पेलिंग सही है, लेकिन जो बालक बालिकाएं होते हैं परिवार में उसके रिकॉर्ड में वो सही नहीं होती है। तो ऐसे में यदि मान लेते हैं कि आपके पिता का नाम जन आधार में महेश कुमार है और बालिका के रिकॉर्ड में जन आधार में अकेला महेश है, तो उसमें भी आपको महेश कुमार कराना है अपनी मार्कशीट के अनुसार।
अगर यहां पे फॉर एग्जांपल मान लेते हैं कि महेश कुमार उसका एक्चुअल नाम है, लेकिन मार्कशीट में अकेला महेश है, तो भैया बालिका के जन आधार में महेश कराना है, कुमार आपको यहां पे हटाना बालिका के रिकॉर्ड में, क्योंकि परिवार के हर एक सदस्य का जन आधार में सबका अलग अलग रिकॉर्ड होता है, वहां पे उसके पिता का नाम, माता का नाम, जन्म तिथि अलग अलग कॉलम बने रहते हैं। तो ये आप है खास तौर पे जरूर ध्यान करके वो देख लीजिएगा। इसके अलावा सबसे इंपॉर्टेंट जानकारी देखिए, ये जो पुरस्कार की राशि है वो जन आधार कार्ड में जो भी हमारा बैंक खाता लिंक है, अब वो बैंक खाता या तो अपने परिवार के मुखिया के नाम से हो सकता है और अपने जन आधार में जो मुखिया होती है अपनी माता ही होती है तो उसमें भी आ सकता है, या फिर बालिका का खुद का अकाउंट है तो उसमें भी आ सकता है। यहां पे देखिए, ये तो तय आपको करना है कि ये पैसा किस अकाउंट में लेना है। यदि बालिका के अकाउंट में लेना है तो बालिका का जो बैंक खाता वो जन आधार कार्ड के साथ लिंक होना जरूरी है, अन्यथा यहां पे जो मुखिया है उसके खाते में तो आ ही जाएगा। लेकिन हर साल जो बड़ी गलती होती है और जिसके अभाव में यहां पे बालिकाओं को यह पुरस्कार की राशि नहीं मिलती है, वो आप समझ लीजिएगा। वो इसलिए नहीं मिलती है क्योंकि जन आधार कार्ड में अपना खाता तो है, लेकिन खाता लिंक होने के बावजूद भी यहां पे बैंक खाता है वो बंद है, क्योंकि बैंक खाते में हमने ट्रांजैक्शन नहीं किया तो बैंक ने उसे होल्ड कर दिया या पूरी तरह से बंद कर दिया। तो एक बार आप इसको पता कर लीजिएगा कि आपका खाता चालू हालत में है या नहीं है। अगर वो चालू हालत में नहीं है तो अपने खाते को चालू करवाएगा, बैंक में विजिट कीजिएगा और उसके बाद अपने जन आधार को अपडेट कीजिएगा। अब यहां पे देखिए, जन आधार में बैंक खाते को लेकर जो सबसे बड़ी समस्या आती है वो यहां पे देखिए आईएफएससी कोड को आती है, और ज्यादा से ज्यादा यहां पे देखिए जो ग्राम बड़ौदा ग्रामीण क्षेत्रीय बैंक होता है ना, उसके आईएफएससी कोड को लेके आती है। क्योंकि जब भी अपने जन आधार में ग्रामीण जो बड़ौदा क्षेत्रीय बैंक होता है उसके आईएफएससी कोड नहीं होते, उसके जो एमआईसीआर कोड है ना वो हमें डालने होते हैं। तो एमआईसीआर जो कोड होते हैं वो गलत डाल दिए जाते हैं जब भी अपना जन आधार अपडेट करवाया जाता है। तो ये थोड़ा सा खास करके देख लीजिएगा, क्योंकि हर एक ब्रांच के जो आईएफएससी कोड हैं या जो एमआईसीआर जो कोड है वो सबकी यहाँ पे अलग अलग होते हैं। बाकी बैंक में ज्यादा दिक्कत नहीं आती है, तो बैंक को आप विशेष तौर पर वो देख लीजिएगा। चलिए अब यहां पे आपको देखिएगा पुरस्कार की राशि वो कितनी मिलने वाली है। तो यहां पे देखिए कक्षा दसवीं के लिए यहां पे है छह हजार रुपए की राशि मिलती है, और ये दो राशि है वो दो किस्तों में मिलती है, तीन तीन हजार की मिलती है। तो एक बार तो यहां पे कक्षा ग्यारहवीं होने पर मिलती है, तब पर उनको फॉर्म भरना पड़ता है, और एक बार कक्षा बारहवीं होने पर दोबारा उनको फॉर्म भरना पड़ता है। तो यहां पे दो बार उनको तीन तीन हजार रुपए की किस्त है वो मिलती है। लेकिन यहां पे देखिएगा कक्षा बारहवीं वाली बालिकाओं के लिए यहां पे एक ही किस्त मिलती है और एक बार ही उन्हें फॉर्म भरना पड़ता है, और वो किस्त की राशि होती है पांच हजार रुपए। तो कक्षा दसवीं के लिए छह हजार है और कक्षा बारहवीं के लिए यहां पे पांच हजार रुपए की राशि है। अब दोस्तों यहां पे देखिए एक और खास जानकारी आपको बताना चाहूंगा। देखिए पहले क्या हुआ करता था, जब भी ये गार्गी पुरस्कार जिन भी बालिकाओं को मिलता था तो यहां पे संबंधित विभाग के द्वारा एक सर्टिफिकेट दिया जाता था और वो ऑफलाइन दिया जाता था। लेकिन आजकल ये जो प्रक्रिया है वो ऑनलाइन कर दी है। तो जैसे आप अपना फॉर्म भरो तो फॉर्म भरने के कुछ दिन बाद है आप अपना सर्टिफिकेट है वो ऑनलाइन ही डाउनलोड कर लीजिएगा, क्योंकि एक तय समय के साथ ही आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद पोर्टल पे सुविधा वो बंद कर दी जाती है। चलिए अब यहाँ पे आवेदन प्रोसेस की बात करते हैं। दोस्तों देखिए, इस वीडियो में तो मैंने आपको यहाँ पे सामान्य नियमों की जानकारी दी है। अगर आपको ऑनलाइन फॉर्म भरना है तो इसके लिए हमारी अलग से वीडियो हमारे दूसरे चैनल पे, जिसका नाम है ज्ञान कामना यूट्यूब चैनल, क्योंकि इस चैनल पर अपन अपडेट की जानकारी देते हैं। वहां पे जितने भी भर्ती परीक्षाओं के या जो भी फॉर्म प्रोसेस होती है वो मैं आपको बताता हूं। ये वीडियो कंप्लीट होने के बाद है आवेदन प्रोसेस का मैं वीडियो बनाने वाला हूं। जैसे ही वीडियो कंप्लीट हो जाएगा उसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वो अपडेट है वो कर दिया जाएगा। अब बात करते हैं यहाँ पे देखिएगा आप आवेदन फॉर्म वैसे कैसे भरोगे, तो इसके लिए देखिए शाला दर्पण पोर्टल पे आपको यहाँ पे जाना पड़ेगा। आप अपनी कक्षा अनुसार है यहाँ पे प्रथम किस्त या द्वितीय किस्त या बालिका प्रोत्साहन पुरस्कार के लिए संबंधित लिंक पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है और आपको अपना यहाँ पे देखिए जो भी डेटा, आपके रोल नंबर है, आपके माता या पिता का नाम, आपकी जन्मतिथि, मोबाइल नंबर, मेल आईडी वगैरह वगैरह आपको है वो डालनी पड़ेगी। फिर आपको लॉगिन करना पड़ेगा, आपका फॉर्म ओपन हो जाएगा, चाहेगी सूचना आपको भरनी है और फॉर्म को आपको यहाँ पे फाइनल सबमिट करना है। अब यहाँ पे देखिए फॉर्म भरने की लास्ट डेट क्या है, तो दोस्तों आज से यहाँ पे देखिए फॉर्म भरना है वो शुरू हो चुके हैं और अभी तक इसकी जो लास्ट डेट है वो 30 नवंबर 2024 तक है, यानी लगभग आपके पास है एक महीने से ज्यादा का यहाँ पे समय दिया गया है। तो लास्ट डेट से पहले पहले फॉर्म आपको भरना है। हर साल ये समस्या मेरे सामने आती है क्योंकि बालिकाओं के पास इस अपडेट की जानकारी नहीं मिलती है। जब जानकारी मिलती है तब तक यहाँ पे डेट निकल चुकी होती है। तो ये जानकारी ज्यादा से ज्यादा अपने सभी दोस्तों के साथ है, बालिकाओं के साथ है, जरूर शेयर कीजिएगा मौखिक रूप से या फिर इस वीडियो को भी आप यहाँ पे शेयर कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे देखिए आपको बताना चाहूंगा इस अपडेट के लेटेस्ट अपडेट या फिर दिशा निर्देश के बारे में आपको और अधिक जानकारी लेनी है तो इसके लिए आप हमारी साइट पे विजिट कर सकते हैं। हमारी साइट का नाम है RAJ GURU JI डॉट कॉम। यहाँ पे गार्गी पुरस्कार का एक मेन्यू या ऑप्शन आपको मिलेगा, क्लिक कीजिएगा और संबंधित यहाँ पे है दस्तावेज आप डाउनलोड कर सकते हैं। कुछ दिशा निर्देश भी मैंने यहाँ पे लिखे और ऑनलाइन फॉर्म भरने के डायरेक्ट लिंक है आपकी सुविधा के लिए प्रोवाइड करवाए गए, क्योंकि गूगल पे अपन जब सर्च करते हैं तो डायरेक्ट लिंक आपके सामने नहीं आता है, तो बालिकाओं को कई तरह की परेशानियों का सामना यहाँ पे करना पड़ता है। चलिए यहाँ पे चलते चलते एक और खास जानकारी मैं आपको बताना चाहूंगा। देखिए कई बार क्या होता है कि जब बालिका ये फॉर्म भरती है तो उसके सामने कई तरह की समस्याएं आती है। हालांकि उनकी जो जानकारी है वो सही होती है, लेकिन उसके बावजूद भी यहाँ पे जो पोर्टल है वो एरर है वो दे देता है कि भैया आप इसके लिए पात्र नहीं हो या फिर आपने जो जानकारी भरी है वो गलत भरी है, जबकि हमारी जानकारी सही है। तो ऐसी स्थिति में आपको क्या करना है, तो यहां पे देखिए संबंधित डिपार्टमेंट के हेल्पलाइन नंबर है वो भी दिए गए और इनकी मेल है वो भी दी गई है।
तो संबंधित डिपार्टमेंट को आपको वाया मेल या फिर वाया कॉल के द्वारा सूचित करना है। देखिए, इनका कॉल अधिकतर समय है वो स्विच ऑफ रहता है, लेकिन आप मेल कीजिएगा। और फिर भी यदि आपकी समस्या का समाधान नहीं हो रहा है तो आप मुझे इंस्टाग्राम से संपर्क कीजिएगा, आपका समाधान करवाने की मैं कोशिश करूंगा। जो भी आपकी जानकारी हो मेरे साथ शेयर कीजिएगा, संबंधित डिपार्टमेंट को हम अवगत करवा देंगे और आपकी समस्या का समाधान करवाने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा यदि इस पुरस्कार को लेकर आपके और भी कोई सवाल हैं तो आप बेझिझक मेरे साथ शेयर कर सकते हो, या तो वीडियो के नीचे आप कमेंट कर सकते हो या इंस्टाग्राम पर भी मेरे साथ वो जुड़ सकते हो। अगर वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। और इसके अलावा जानकारी देना चाहूंगा, देखिए जैसे जैसे इस पुरस्कार को लेकर जो भी नए अपडेट आते रहेंगे, हमारे जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, जैसे फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, ट्विटर है, टेलीग्राम चैनल है, सब पे मैं शेयर है वो करता रहूंगा। तो अगर चाहो तो आप हमारे सोशल मीडिया जो भी प्लेटफॉर्म है उनके साथ भी आप जुड़ सकते हैं। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।